प्रश्न पाँच, निम्नलिखित परिमेय संख्याओं को दशमलव रूप में लिखने पर कौन सा शांत दशमलव में होगा? प्रश्न पाँच का पहला है दो बटा ग्यारह। तो दो बटा ग्यारह क्या है? परिमेय संख्या है, तो इसका दशमलव कैसा होगा, शांत होगा कि अशांत होगा, कैसे पता करेंगे? एक तो उपाय है कि दो को ग्यारह से भाग दें, अगर शेष शून्य आ गया तब तो शांत होगा, अगर शेष शून्य नहीं आया तब अशांत दशमलव होगा, ठीक है। और दूसरा उपाय है, तो यहाँ पे हर क्या है, हर है यहाँ पे ग्यारह, तो ग्यारह का गुणनखंड ग्यारह ही होगा क्योंकि ग्यारह अभाज्य संख्या है। तो जिस परिमेय संख्या के हर का गुणनखंड सिर्फ दो हो या सिर्फ पाँच हो या सिर्फ दो और पाँच हो तो क्या होगा, उसका दशमलव शांत होगा। और जिसका दो और पाँच के अलावा कोई और हो उसका गुणनखंड में, हर का गुणनखंड में, तो अशांत होगा। तो हम इसका इसका दशमलव कैसा होगा, अशांत। तो दो बटा ग्यारह का दशमलव प्रसार कैसा होगा, तो अशांत दशमलव होगा इसका, ठीक है, इसका अशांत दशमलव होगा। तो दो को ग्यारह से आप भाग दे करके भी देख सकते हैं, जैसे हम देखिए इसको हम भाग दे दे करके भी दिखा देते हैं। तो दो को ग्यारह से भाग देते हैं, तो देखिए दो तो लगेगा नहीं, तो दशमलव देंगे और दशमलव के पहले शून्य दिया जाता है, तो दशमलव दिए हैं तो यहाँ पे एक शून्य आएगा, अब लग जाएगा ग्यारह गुना एक ग्यारह, नौ आ जाएगा घटाने पे, फिर एक शून्य दशमलव दे दिए हैं तो एक शून्य दे सकते हैं, ग्यारह अठी अट्ठासी, दस में से आठ गया दो, फिर एक शून्य देंगे तो ग्यारह गुना एक ग्यारह, दस में से एक गया नौ, फिर एक शून्य देंगे तो ग्यारह अठी अट्ठासी, फिर देखिए दस में से आठ गया दो, तो इस तरह से बढ़ता जाएगा, यानी अठारह अठारह अठारह, इस तरह से एक आठ एक आठ एक आठ, इस तरह से ये बढ़ता जाएगा, कभी ख़त्म नहीं होगा और शेष इस तरह से इसका शेष कभी शून्य नहीं होगा। तो आसान दशमलव है क्योंकि देखिए एक आठ एक आठ इस तरह से बढ़ता जाएगा, यानी इसको हम कैसे लिखेंगे, तो शून्य दशमलव एक आठ और दोनों पे बिंदु देंगे क्योंकि दोनों रिपीट हो रहा है बार बार, अठारह एक आठ जो है बार बार रिपीट हो रहा है, तो यह अशांत दशमलव हुआ। तो या तो आप भाग दे करके आप देख सकते हैं इसका दशमलव प्रसार कैसा है, नहीं तो सिर्फ हर का अभाज्य गुणनखंड करेंगे, अगर उसमें दो और पाँच के अलावा कोई और संख्या आ गया उसके गुणनखंड में, हर का गुणनखंड में, तो कैसा होगा? अशांत दशमलव होगा। तो हर यहाँ पे ग्यारह है तो ग्यारह का गुणनखंड ग्यारह ही होगा क्योंकि ग्यारह अभाज्य संख्या है, तो इसका दशमलव प्रसार अशांत दशमलव होगा। ठीक है, अब देखिए दूसरा पाँच बटा नौ, तो पाँच बटा नौ में हर क्या है? हर नौ है, और नौ का अगर हम अभाज्य गुणनखंड करेंगे तो तीन गुना तीन आएगा, यानी तीन का घात दो। तो देखिए इसके अभाज्य गुणनखंड में दो और पाँच तो है ही नहीं, कोई और संख्या है, तो इसका भी दशमलव कैसा होगा? अशांत होगा। तो हम लिख देंगे इसका भी दशमलव अशांत दशमलव। अगर इसके हर के गुणनखंड में दो और पाँच होता, यानी सिर्फ दो या सिर्फ पाँच या दो और पाँच दोनों होता, तब इसका दशमलव प्रसार कैसा होता? पाँच बटा नौ का शांत होता। लेकिन इसके हर का गुणनखंड में तीन आ रहा है, देखिए तीन का घात दो, यानी पाँच और दो के अलावा कोई और संख्या आ रहा है, ठीक है, तो अशांत दशमलव होगा। इसको आप भाग दे करके भी देख सकते हैं। तीसरा, तीसरा में है नौ बटा सोलह, तो नौ बटा सोलह, तो नौ बटा सोलह में हर क्या है? सोलह है, और सोलह का गुणनखंड करेंगे तो क्या आएगा? दो गुना दो गुना दो गुना दो, दो दूनी चार, चार दूनी आठ, आठ दूना सोलह, यानी दो का घात चार। तो देखिए इसके गुणनखंड में सिर्फ दो है, ठीक है, तो जिसके गुणनखंड में, जिस परिमेय संख्या का हर का गुणनखंड में सिर्फ दो हो या सिर्फ पाँच हो या दो और पाँच दोनों हो, तो क्या होगा? उसका दशमलव प्रसार शांत होगा। तो नौ बटा सोलह का दशमलव प्रसार कैसा होगा? शांत होगा। तो इसका दशमलव प्रसार होगा शांत दशमलव, शांत दशमलव। तो देखिए नौ को सोलह से भाग दे करके देखते हैं कैसा है इसका दशमलव, शांत है कि नहीं, चेक कर लेते हैं एक बार। तो सोलह से नौ को भाग देंगे तो सोलह पचे अस्सी होता है, ठीक है। तो देखिए दशमलव लगाना होगा क्योंकि यहाँ पे नौ है तो नब्बे हो जाएगा, और दशमलव के पहले शून्य देते हैं तो सोलह पचे अस्सी, घटाएंगे तो दस आ जाएगा, फिर एक दशमलव दिया हुआ है तो एक शून्य दे सकते हैं, तो सोलह छक छियानवे, दस में से छः गया चार। अब देखिए एक शून्य दे सकते हैं तो सोलह दूना बत्तीस, दस में से दो गया आठ, फिर एक शून्य दे सकते हैं तो सोलह पचे अस्सी, यानी शेष शून्य आ गया है। देखिए अस्सी में से अस्सी गया तो शून्य, तो इसका दशमलव प्रसार अब नहीं बढ़ेगा, बस इसका उत्तर क्या हो जाएगा शून्य दशमलव पाँच छः दो पाँच। तो दशमलव प्रसार देखिए शांत हो गया यहाँ तक आके, इसके बाद हम कुछ नहीं, इसके आगे नहीं बढ़ेगा ये। तो नौ बटा सोलह का दशमलव प्रसार कैसा होगा, शांत होगा। ठीक है, तो बस हर का गुणनखंड करके हम समझ सकते हैं कि शांत होगा क्या शांत, भाग देने का जरूरत नहीं है। प्रश्न चार, तो प्रश्न चार है ग्यारह बटा तीस, ग्यारह बटा तीस, तो ग्यारह बटा तीस क्या है, परिमेय संख्या है, तो इसका यहाँ पे हर क्या है, ग्यारह बटा तीस का हर है तीस, तो तीस का अभाज्य गुणनखंड करेंगे तो देखिए पंद्रह दूना तीस, तीन पचे पंद्रह, ठीक है, दो से लगाएंगे तो पंद्रह, फिर पंद्रह तीन से कटेगा तो तीन पचे पंद्रह। तो इसमें देखिए पाँच भी है, दो भी है और तीन भी है, तो इसका दशमलव प्रसार कैसा होगा, अशांत होगा, क्योंकि तीन आ गया है इसके गुणनखंड में, हर का गुणनखंड में कितना आ गया है, तीस के गुणनखंड में तीन आ गया है। ठीक है, अगर सिर्फ पाँच और दो रहता या सिर्फ दो रहता या सिर्फ पाँच रहता तब तो शांत होता दशमलव, लेकिन देखिए ये तीन, दो और पाँच के अलावे कोई संख्या आ गया है, दो और पाँच के अलावे, तो इसका दशमलव क्या होगा, अशांत होगा। तो लिखेंगे ग्यारह बटा तीस का दशमलव प्रसार कैसा होगा, अशांत, अशांत दशमलव, यानी ग्यारह बटा तीस का दशमलव प्रसार अशांत होगा। ठीक है, तो इस तरह से हल करेंगे। अब प्रश्न में क्या कह रहा था कि निम्नलिखित परिमेय संख्याओं को दशमलव रूप में लिखने पर कौन सा शांत दशमलव में होगा, तो इसका उत्तर हो जाएगा देखिए तीसरा। तो उत्तर कौन हो जाएगा इसका, तो उत्तर हो जाएगा तीसरा। तीसरा में कौन था, नौ बटा सोलह। तो देखिए ये इसका उत्तर हो जाएगा नौ बटा सोलह, इसका उत्तर क्या हो जाएगा तीसरा, यानी नौ बटा सोलह। तो शांत दशमलव बस नौ बटा सोलह का होगा चारों में। ठीक है, दो बटा ग्यारह, पाँच बटा नौ और नौ बटा सोलह और ग्यारह बटा तीस में सिर्फ नौ बटा सोलह का शांत दशमलव आया है।
देखिए इन चारों में से पहला का देखिए अशांत आया है, ठीक है, दूसरा का भी अशांत आया है, तीसरा का देखिए शांत आया है, तो बस यही तीसरा ही इसका उत्तर होगा, क्योंकि पूछ रहा था कि कौन सा शांत दशमलव में होगा, तो नौ बटा सोलह का दशमलव रूप में लिखने पर शांत दशमलव होगा और इसमें भी अशांत आया है तो इसका उत्तर क्या हो जाएगा, बस नौ बटा सोलह। तो प्रश्न पाँच इस तरह से हल करेंगे। प्रश्न छः, निम्नलिखित परिमेय संख्याओं को दशमलव रूप में लिखने पर कौन सा अशांत दशमलव में होगा। तो प्रश्न छः का पहला, तो पहला है पाँच बटा नौ। तो देखिए एक तो हम भाग दे करके देख सकते हैं कि इसका शांत होगा या शांत होगा, ठीक है, और दूसरा इसका उपाय है कि इसमें हर कौन है, तो हर नौ है, और नौ का अभाज्य गुणनखंड करेंगे तो क्या आएगा, तीन गुना तीन यानी तीन का घात दो। तो देखिए इसका अभाज्य गुणनखंड में सिर्फ तीन है, ठीक है, तो दो और पाँच के अलावा अगर कोई संख्या आ जाए हर का गुणनखंड में तो क्या होगा, अशांत होगा। तो इसका दशमलव कैसा होगा, अशांत। तो पाँच बटा नौ का अशांत दशमलव होगा। पाँच बटा नौ का दशमलव कैसा होगा, अशांत होगा, ठीक है। भाग दे करके भी आप देख सकते हैं, पाँच को नौ से भाग दे करके, ठीक है, उससे भी देख सकते हैं, नहीं तो ये आसान विधि है, बस हर का अभाज्य गुणनखंड करना है और दो और पाँच के अलावे कोई संख्या आ गया तो उसका क्या होगा, अशांत दशमलव, यानी गुणनखंड में, हर का गुणनखंड में। दूसरा तीन बटा आठ, तो तीन बटा आठ में हर कौन है, हर बराबर है आठ, तो आठ का अगर अभाज्य गुणनखंड करेंगे तो दो गुना दो गुना दो यानी दो का घात तीन। तो देखिए सिर्फ दो है इसके अभा इसके हर का अभाज्य गुणनखंड करने में, तो आठ का अभाज्य गुणनखंड करने पे क्या है, सिर्फ दो है, तो इसका दशमलव प्रसार कैसा होगा, शांत होगा, यानी तीन बटा आठ का दशमलव प्रसार कैसा होगा, शांत दशमलव होगा। तीसरा, तो तीसरा में क्या है, सात बटा पच्चीस, तो सात बटा पच्चीस में हर क्या है, हर है पच्चीस, और पच्चीस का अभाज्य गुणनखंड करेंगे तो पाँच गुना पाँच यानी पाँच का घात दो, ठीक है। तो देखिए सात बटा पच्चीस में सात बटा पच्चीस का हर क्या है, पच्चीस, तो हर का गुणनखंड में जिस परिमेय संख्या का हर का गुणनखंड करने पे दो और पाँच के अलावे कोई संख्या आ जाए तब तो आसान दशमलव होगा, लेकिन सिर्फ दो आए या सिर्फ पाँच, देखिए या सिर्फ दो और पाँच, तो क्या होगा, इसका शांत दशमलव होगा। तो यहाँ पे सिर्फ पाँच है इसका गुणनखंड में, हर का गुणनखंड में, तो सात बटा पच्चीस का दशमलव प्रसार कैसा होगा, शांत, शांत दशमलव। प्रश्न चार, इक्कीस बटा बीस, इक्कीस बटा बीस, तो इसमें हर क्या है, बीस है, तो हर बराबर क्या है, बीस, यानी इसमें हर इक्कीस बटा बीस में हर बीस है और बीस का अभाज्य गुणनखंड करेंगे तो दो दस दूना बीस, फिर दो पचे दस, यानी दो गुना दो गुना पाँच आएगा, जो कि हो जाएगा दो का घात दो गुना पाँच। तो सिर्फ दो और पाँच है, इसका हर का गुणनखंड में सिर्फ दो और पाँच है और कोई संख्या नहीं है दो और पाँच के अलावे, तो इसका दशमलव प्रसार कैसा होगा, शांत होगा, यानी इसका दशमलव प्रसार इक्कीस बटा बीस का दशमलव प्रसार, यानी इक्कीस को बीस से भाग देने पे कैसा होगा इसका दशमलव, तो शांत होगा, तो इसका दशमलव शांत होगा। तो क्या पूछ रहा था प्रश्न में कि निम्नलिखित परिमेय संख्याओं को दशमलव रूप में लिखने पर कौन सा शांत दशमलव होगा। तो देखिए पहला से, यानी इसका उत्तर पहला होगा क्योंकि इसी का सिर्फ अशांत दशमलव आया है, ठीक है। तो इसका उत्तर क्या हो जाएगा, पाँच बटा नौ, यानी पहला पाँच बटा नौ का शांत दशमलव आया है पहला का, बाकी सब का देखिए शांत आया है, दूसरा का भी शांत आया है, तीसरा का भी शांत आया है और चौथा का भी शांत आया है। तो इसका उत्तर हम क्या लिख देंगे, इसका उत्तर में हो जाएगा पहला, पहला क्या है, पाँच बटा नौ, यानी इसका उत्तर हो जाएगा पाँच बटा नौ, यानी यहाँ पे शांत दस अशांत दशमलव किसका है, तो पाँच बटा नौ का, चारों में।